देश वासियों पर पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमत का बोच्छ कम करने के लिए केंद्र सरकार ने एक्साइज डूटी में कमी की थी केंद्र सरकार ने राज्यों से भी आगर किया था कि वो अपने यहां टैक्स कम करे और यह बेनिफिट नागरीकों को ट्रांसपर करे इसके बाद कुछ राज्यों ने तो बारत सरकार की इस भावना के अनुरूप यहां टैक्स कम कर दिया लेकिन कुछ राज्यों द्वारा अपने राज्यों के लोगों को इसका कोई लाप नहीं दिया गया इस वज़े से पैट्रोल डीजल की कीमते इन राज्यों में अब भी दूसरों के मुकामले कहीं ज़्यादा है यह एक तरह से इन राज्यों के लोगों के साथ अन्याय तो है ही साथ ही पडोसी राज्यों को भी नुक्षान पहुचाता है स्वाभाविक है कि जो राज टैक्स में कटोटी करते हैं उन्हें राज्यस्व की हानी होती है जैसे अगर करनाटका ने टैक्स में कटोटी नहीं की होती तो उसे इन छे महिनों में पांच हजार करोड रुपिय से जादा का राज्यस्व मिलता गुजरात ने भी टैक्स कम नहीं किया होता तो उसोई भी साड़े तीन चार हजार करोड रुपिये से जादा का राजय स्वे और मिलता लेकिन ऐसे कुछ राज्यों ने अपने नागरीकों की भलाई के लिए अपने नागरीकों को तक्लिव नहीं इसलिए अपने वेट में टैक्स में कमी की पॉजिटिव कदम उठाए वही गुजरात और करणाटा के पडोसी राज्यों ने टैक्स में कमी न करके इन शे महिनों में साड़े तीन हजार करोड रुपिये से लेकर के पांच साड़े पांच हजार करोड रुपिये तक अतिरिक्त राज्यस्व कमा लिया जैसा हम जानते हैं कि पिछले साल नवेंबर महने में वेट कम करने की बात की सी सबको मैंने प्रार्थना की सी लेकिन कई राज्यों मैं यहां किसी के आलोचना नहीं कर रहा हूं मैं सिर्फ आपसे प्रार्थना कर रहा हूं, आपके राज्य के नागरीकों की भलाई के लिए प्रार्थना कर रहा हूं। अब जैसे उस समय, 6 महने पहले कुछ राज्यों ने बात को माना, कुछ राज्यों नहीं माना, अब कई राज्य जैसे माहराष्ट्र, पस्चिम मंगाल, तेलंगना, आंधर पदेश, तमिलनाडू, केरला, जार्खन, किसे ने किसी कारण से उन्होंने इस बात को नहीं माना औ और उनके राज्यों को नागरीकों को बोच कंटीलू रहा, मैं इस बात में नहीं जाओंगा, कि इस दोरान इन राज्यों ने कितना रेवन्यू कमाया, लेकिन अब आप से मेरी प्रार्थना है, कि देश हित में, आप पिछले नमंबर में जो करना था, 6 महने डीले हो चुक करके इसका benefit पहुंचाईए, आप सब जानते हैं कि बारत सरकार के पास जो revenue आता है, उसका 42% तो राज्यों के ही पास चला जाता है, मेरा सभी राज्यों से आग रहे हैं कि वैस्वीक संकट के इस समय में कोपरेटिव फेडरलिजम की भावना पर चलते हुए, एक टीम के र अब मैं कई विशे हैं बारी कि मैं नहीं जा रहा हूँ, जैसे फर्टिलाइजर, आज हम तो फर्टिलाइजर दुनिया की देशों पर dependent है, कितना बड़ा संकट आया है, लगातार अनेक गुना सबसीड़ी पट रही है, हम किसानों पर बहुत ट्रांस्पर नहीं करना चाहत अब ऐसे संकट जेलने पट रहे हैं, तब मैं आप सबसे आगर करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, कि आप अपने राज्य, अपने पडोसी राज्य, सभी देशवाच्यों के हित में उसकी सर्वच्चे प्रास्विक दे, मैं एक और उधार देता हूँ, अब नवंबर मे जो करनाथा नहीं किया, इसलिए पिछली सहमें इन्हें में क्या हुआ है, आज चेन्नई में तमिल नाडू में पैट्रोल करीब 111 रुपया के पास है, जैवपूर में 118 से भी जादा है, हाइदराबाद में 119 से जादा है, कोलकता में 115 से जादा है, मुंबई में 120 से यही बगल में दीव दमण में 102 रुपया है, मुंबई में 120, बगल में दीव दमण में 102 रुपया, अब कोलकता में 115, लखनव में 105, हाइदराबाद में 120 करीब-करीब, जम्मू में 106, जैपूर में 118, गुहाटी में 105, गुर्गाओं में 105 है, देरा दुन छोटा राज्य हमारा उत्राखड, 103 लुट विया, मैं आपसे आग्रह करता हूँ, कि आप 6 महिने बले जो कुछ भी आपका रेविन्यू बढ़ा, आपके राज्य के काम आएगा, लेकिन अब पूरे देश में आप सहयोग कीजिए, यह मेरी आपको विशेश प